दोस्तों, कल का तीसरा वनडे मुकाबला जीतकर टीम इंडिया ने साउथ अफ्रीका में रचा इतिहास, जो कारनामा बड़ी बड़ी टीमें नहीं कर पाई, वो भारतीय युवा टीम ने कर दिखाया। टीम इंडिया के खिलाड़ी हुए माला माल। तो बताएँगे आपको इस बड़े मुकाबले में पूरा हाईलाइट वीडियो, कैसे टीम इंडिया ने साउथ अफ्रीका को बुरी तरह से हरा कर सीरीज़ को दो एक से अपने नाम कर लिया, कैसे अर्शदीप सिंह के आगे अफ्रीकी बल्लेबाज डैश मैच हुए, कैसे संजू सैमसन ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की। तो इस वीडियो में पूरा हाईलाइट बताएँगे, साथ ही कौन कौन से खिलाड़ियों को कौन कौन सा अवार्ड मिला तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखते रहिए। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर दबा लीजिए।
दोस्त।
दोस्तों, इस बड़े मुकाबले में टीम इंडिया को पहले बल्लेबाजी का मौका मिला। रजत पाटीदार पहली बार मैदान पर उतरे और अपनी पारी में 22 रन का योगदान दिया। वहीं साई सुदर्शन 10 रन करके पौरन लौट गए। उसके बाद में संजू सैमसन और के राहुल के मैदान में वापसी हो चुकी थी, लेकिन के राहुल ज़्यादा देर तक नहीं टिक सके और 21 रन करके पौरन लौट गए। उसके बाद में तिलक वर्मा मैदान पर आ चुके थे। संजू सैमसन और तिलक वर्मा के बीच 80 से ज़्यादा रन की पार्टनरशिप देखी गई। जब तिलक वर्मा ने अपना काफ़ी शानदार अर्धशतक पूरा किया तो वहीं संजू सैमसन भी अपना अर्धशतक पूरा कर चुके थे। वहीं तिलक वर्मा बावन रन करके पौने लौट गए। उसके बाद में संजू सैमसन का साथ देने आए रिंकू सिंह ने संजू सैमसन का खूब साथ निभाया और संजू सैमसन ने अपने करियर का पहला वनडे में शतक जड़कर एक नया इतिहास रच दिया। संजू सैमसन ने 114 गेंदों पर 108 रन की पारी के लिए जहाँ इन्होंने छह चौके और तीन शानदार छक्के लगाए तो वहीं रिंकू सिंह ने भी 27 गेंदों पर 38 रन की पारी के लिए और जहाँ इन्होंने तीन चौके और दो शानदार छक्के लगाए। संजू सैमसन की काफ़ी शानदार शतकीय पारी के बदौलत टीम इंडिया तेज गति से ढाई के पार पहुँच गई और टीम इंडिया निर्धारित 50 ओवर में दो सौ छियानवे रन बना पाई और भारतीय टीम ने साउथ अफ्रीका को दो सौ सत्तानवे रन का टारगेट दे दिया। जब टीम इंडिया की ओर से संजू सैमसन और तिलक वर्मा द्वारा काफ़ी शानदार पारी खेली गई। जवाब में लक्ष्य का पीछा करने उत्तरी अफ्रीका की शुरुआत भी काफ़ी शानदार रही। रिजा हेंड्रिक्स और टोनी जो जॉर्जी ने काफ़ी शानदार शुरुआत दी, लेकिन अर्शदीप सिंह ने टीम इंडिया की ओर से दोनों ओपनर्स को पवेलियन में पहुँचा दिया। उसके बाद में बल्लेबाजी करने राशि वर्षन को अक्षर पटेल ने क्लीन बोल्ड कर दिया तो वहीं हेनरिक क्लासेन को आवेश खान ने पवेलियन पहुँचा दिया। उसके बाद में तो मानो अफ्रीका की बल्लेबाज पूरी तरह से डैश मैच होते हुए नज़र आए। अफ्रीका के ओपनर टोनी डी जॉर्जी ने अर्धशतकीय पारी के लिए, लेकिन कोई भी बल्लेबाज ज़्यादा देर तक नहीं टिक सका और अफ्रीका की पारी पूरी तरह से डैश मैच होते हुए नज़र आई और जवाब में 218 रन पर ऑल आउट हो गई। टीम इंडिया ने अठहत्तर रन से जीत कर इस बड़े मुकाबले को अपने नाम कर लिया और सीरीज़ को दो एक से अपने नाम कर कर साउथ अफ्रीका में बहुत ही बड़ा रिकॉर्ड बना दिया। जब टीम इंडिया की ओर से इस बड़े मुकाबले में मैन ऑफ़ the match रहे संजू सैमसन, इन्होंने काफ़ी शानदार शतकीय रन की पारी के लिए तो वहीं संजू सैमसन ने 108 रन की पारी के बदौलत मैन ऑफ़ the match चुने गए। तो वहीं man of the series Arshdeep Singh को चुना गया। अर्शदीप सिंह ने तीनों मुकाबलों में काफ़ी शानदार गेंदबाजी की, जिसके चलते इन्हें मैन ऑफ़ the series चुना गया।
इसके अलावा टीम इंडिया की ओर से के राहुल ने काफ़ी शानदार कप्तानी करते हुए साउथ अफ्रीका को उसके घर पर दो एक से सीरीज़ हराकर टीम इंडिया ने एक नया इतिहास रच दिया। दोस्तों, आपको क्या लगता है टीम इंडिया अब आने वाली टेस्ट सीरीज़ भी साउथ अफ्रीका में जीत पाएगी, नहीं जीत पाएगी? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और क्रिकेट से जुड़ी ऐसी अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर ज़रूर करें।